नमस्ते विद्यार्थियों, dr.kirti की hindi ki duniya में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए कक्षा बारहवीं yuvak bharti hindi इसकी पहली कविता navnirman इसका स्वाध्याय लेकर आई हूँ। इसका एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो मैंने अपने चैनल पर अर्थात dr.kirti's hindi ki duniya पर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। आप उस एक्सप्लेनेशन के लिए उस वीडियो को देख सकते हैं। आइए हम आज इसके स्वाध्याय को शुरू करते हैं। आपका ये स्वाध्याय दिया हुआ है आपके टेक्स्ट बुक के पेज नंबर थ्री पर। इसमें पहला प्रश्न जो है आकलन के अंतर्गत आया हुआ है और वो ऐसा है, अ कृति पूर्ण कीजिए। इसमें हमें दिया है कि बल इसके लिए होता है, तो बल किसके लिए होता है ये हमें बताना है। पहला, बल पीड़ितों को बचाने और न्याय दिलाने के लिए होता है। दूसरा, सबकी ताकत बनने के लिए होता है। और आ क्वेश्चन है, जिसे मंजिल का पता रहता है वह। पहला आंसर में हम लिखेंगे पथ के संकटों को वही सहता है, और दूसरा लिखेंगे एक दिन वह सिद्धि के शिखर पर बैठकर इतिहास कहता है। नेक्स्ट हम देखते हैं शब्द संपदा के अंतर्गत आया हुआ है कि निम्नलिखित शब्दों से उपसर्ग युक्त शब्द तैयार कर उनका अर्थपूर्ण वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो इसमें पहला हमको दिया है नीति। अब आप आप सब ये जानते हैं कि उपसर्ग युक्त शब्द यानी उपसर्ग जो है किसी भी शब्द के पहले जोड़े जाते हैं और शब्द के अर्थ को बदल देते हैं, और प्रत्यय जो होते हैं किसी भी दिए गए शब्द के अंत में जोड़ जोड़े जाते हैं और उनसे भी शब्दों का अर्थ बदल जाता है, है ना। इसलिए हम उसको प्रत्यय बोलते हैं और जो पहले लगते हैं उन्हें उपसर्ग कहा जाता है। तो देखते हैं नीति। नीति के लिए हम उपसर्ग युक्त कैसे शब्द बना सकते हैं, तो हम अनीति, कुनीति ये बना सकते हैं ना। हम वाक्य बनाएंगे, कुनीति का सहारा लेकर किए गए कार्य कभी सफल नहीं होते हैं। दूसरा हम देखते हैं कि दूसरा हमें शब्द दिया हुआ है बल। बल के लिए हम आ, किस तरीके से उपसर्गयुक्त शब्द बना सकते हैं, तो सबल, प्रबल, निर्बल, यानी हमने स, प्र और निर ये लगाकर हमने उपसर्गयुक्त शब्द बनाया। अब वाक्य हम ले सकते हैं, निर्बल व्यक्ति को कभी सताना नहीं चाहिए। इस तरह से ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका अभिव्यक्ति। अभिव्यक्ति के अंतर्गत हमें जो पहला प्रश्न दिया हुआ है अ, वह है धरती से जुड़ा रहकर ही मनुष्य अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है, इस विषय पर अपना मत प्रकट कीजिए। तो हम देखते हैं इसके बारे में हम क्या लिख सकते हैं। तो इसमें सबके मत अपने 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 अलग-अलग हो सकते हैं। हर कोई इसको अलग सोच के साथ, अलग विचार के साथ में और अलग पॉइंट्स के साथ में लिख सकते हैं। ठीक है, आइए इसमें जो मुझे उचित लगा, जो मुझे समझ में आया, मुझे अच्छा लगा, वो मैंने लिखा है। तो आप देख सकते हैं इसको कि मनुष्य के जीवन में यदि लक्ष्य न हो तो उसके जीवन का कोई अर्थ ही नहीं रहता।
लक्ष्यविहीन जीवन बिना दिशा की दौड़ है। बिना लक्ष्य मनुष्य अपनी राह से भटक जाता है और ऐसा जीवन उसे दुखों की ओर लेके जाता है। अक्सर हम देखते हैं कि मनुष्य अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के बाद भी भटक जाता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि अपने अतीत को भूलकर, अर्थात अपनी धरती को भूलकर अपने नए जीवन में ही वह व्यस्त हो जाता है और यही भूल उसे अर्श से फर्श पर ले आती है, यानी आसमान से ज़मीन पर ले आती है। हमें कभी भी ऊंचाइयों पर पहुँचने के बाद जिस धरती का सहारा लेकर वहाँ पहुँचे हैं उसे नहीं भूलना चाहिए, है ना। कई लोग होते हैं जो हमें ऊंचाइयों के राह में जब हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अपनी राह पर चलते हैं तो ऐसे कई लोग आते हैं जो हमारा सहारा बनते हैं और हमको उस लक्ष्य को प्राप्त करने में हमारी मदद करते हैं। और एक बार लक्ष्य प्राप्त होने के बाद में कई लोग उन लोगों को ही भूल जाते हैं जिनके कंधों पर पैर रखकर वो ऊपर गए हैं, उन्हीं को भूल जाते हैं। तो ऐसे कंधों को सहारा देना चाहिए और उनको भूलकर असहारा छोड़ देते हैं, ये चीज़ गलत होती है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि यश ऊंचाइयों पर पहुँचने के बाद जिस धरती का सहारा लेकर वहाँ पहुँचे उसे नहीं भूलना चाहिए। हमें अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में जिन लोगों का सहयोग प्राप्त हुआ है उन्हें हमेशा याद रखकर उनसे जुड़कर रहना चाहिए, क्योंकि यदि वे सब न होते तो आज हम उन ऊंचाइयों पर नहीं पहुँच सकते थे जहाँ आज हैं। मनुष्य को यह भी नहीं भूलना चाहिए कि लक्ष्य की अंतिम सीढ़ी पर पहुँचने के बाद आगे कोई रास्ता नहीं होता। एक बार अगर आपने शिखर को प्राप्त कर लिया, शिखर को छू लिया, तो उसके बाद में नीचे ही आना होता है और उसे वहाँ से नीचे देखने के लिए नीचे ही आना होता है, क्योंकि उसके बाद वो और कितना ऊपर कहाँ जाएगा, बाद में तो नीचे ही आना होता है। यदि वह धरती से अर्थात अपने जो अपने सहयोगियों से, अपने बुरे समय के साथियों से मिलकर रहे तो उसके लिए यह उतार सहज और सरल बन सकता है। क्योंकि अगर ऊंचाइयों पे जाकर उन लोगों को याद रखेंगे जो हमारे साथी बने हैं, जो हमारे सहयोगी बने हैं, तो जब हमारा उतार का समय आएगा तभी भी वे हमारे साथ उसी तरह से खड़े रहेंगे जिस तरह से वह हमारे लक्ष्य प्राप्ति के समय में हमारे साथ खड़े थे। तो ये बात हमें कभी भी नहीं भूलना चाहिए, इंसान को कभी नहीं भूलना चाहिए कि ऊंचाइयों को प्राप्त करने के बाद अंततः उसे नीचे आना ही होता है और इसके लिए उसे नीचे वालों से अर्थात धरती से बनाकर रखना ही होता है। इस प्रकार यह कथन कि धरती से जुड़ा रहकर ही मनुष्य अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है एकदम सही प्रतीत होता है। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट आपको अभिव्यक्ति में दिया हुआ है कि समाज का navnirman और विकास नर नारी के सहयोग से ही संभव है। इस पर अपने विचार लिखिए। हम देखते हैं इस पर भी सबके विचार अपने अपने अलग अलग हो सकते हैं। आप बहुत सारा, बहुत कुछ लिख सकते हैं, असंख्य लिखने के लिए है, लेकिन हम इसमें कुछ इस तरह से लिखते हैं कि हमारे समाज में कई तरह की कुरीतियाँ और विषमताएँ अपनी जड़ें जमाए बैठी हैं। मनुष्य का व्यवहार मानवता से परे होता जा रहा है। मानवता का व्यवहार कैसा होता है वो देखते हैं हम कि मनुष्य का मनुष्य के लिए मनुष्य के समान किया गया व्यवहार मानवता कहलाता है। परंतु आज समाज यह भूलता जा रहा है। हम हमसे नीचे वाले लोगों के साथ में ऐसा व्यवहार करते हैं जैसे वो मनुष्य है ही नहीं, है ना। यहाँ जाति, धर्म, ऊंच नीच ऐसे भेदभाव तो है ही, परंतु और भी विकट अर्थात स्त्री पुरुष में भेदभाव इस समाज की ही नहीं अपितु संपूर्ण संसार को पीछे लेके जा सकता है। यानी अगर स्त्री और पुरुष दोनों में भेदभाव रहेगा, एक को ऊंचा एक को नीचा देखा जाएगा, तो फिर समाज की नए समाज का निर्माण हो ही नहीं सकता, बल्कि ये तो जो संसार है उसको और और पीछे लेके चला जाएगा, है ना। धीरे धीरे शिक्षा के क्षेत्र में स्त्री पुरुष समानता आई, परंतु कई छोटे छोटे गांवों में यह भेदभाव आज भी जारी है कि स्त्रियों को पढ़ाया लिखाया नहीं जाता। लेकिन नारी शिक्षित नहीं होगी तो एक स्वस्थ समाज का निर्माण सपने के जैसा ही रहेगा, है ना। कभी स्वस्थ समाज का निर्माण नहीं हो सकता। कहते हैं ना, एक नारी तीन कुलों को शिक्षित करती है। तो हमें हमें नारी शिक्षा के महत्व को यहाँ पे समझना होगा, क्योंकि स्वस्थ समाज का अगर निर्माण करना है, अगर हमें नया निर्माण करना है, ऐसा निर्माण जहाँ पे सब समान हो, सब एक जैसे हो, तो सबसे पहले तो नारी को शिक्षित करना जरूरी है, क्योंकि शिक्षा के बिना कहीं कोई गति नहीं है। और अगर हम ये कहें कि घर में पुरुष पढ़ा लिखा है और स्त्री पढ़ी लिखी नहीं है, तो वो दोनों गाड़ी के दो पहिए, एक अशिक्षित पहिया और एक शिक्षित पहिया मिलाकर क्या अच्छे समाज का निर्माण कर सकते हैं? उनके आगे वाली जो पीढ़ी है उसमें क्या अच्छे गुणों की वृद्धि हो सकती है? नहीं। अगर दोनों शिक्षित होंगे तो दोनों अपनी पीढ़ी को, अपने परिवार को आगे बढ़ा सकते हैं, उनका परिवार देश और देश से समाज और संसार, ऐसा जो है समाज का navnirman हो सकता है। तो हम यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं कि यदि नर नारी मिलजुल कर कार्य करे तो यश जल्दी मिल जाता है, है ना। कई बातें ऐसी होती है जो नारी आसानी से कर पाती है और कई कार्य ऐसे होते हैं जो मनुष्य अर्थात नर आसानी से कर पाते हैं। तो समाज में व्याप्त सभी प्रकार की बुराइयों को नर और नारी साथ में मिलकर दूर कर सकते हैं, क्योंकि देखिए कोई भी एक परिपूर्ण नहीं होता है। कोई एक व्यक्ति किसी एक काम में ज़्यादा निपुण होता है तो दूसरा व्यक्ति किसी दूसरे काम में निपुण होता है। इसी तरीके से अगर भगवान ने नर और नारी ऐसे दो प्रकार बनाए हैं तो नर में कुछ अलग प्रकार की विशेषताएँ दी हुई है और नारी में कुछ अलग प्रकार प्रकार की विशेषताएँ दी हुई है, जो वे दोनों को पृथक बनाती है, लेकिन उन दोनों के पृथक होने के बाद में भी जब वे दोनों साथ में चलकर उन दोनों विशेषताओं को साथ में न मिलाए, तब तक समाज का निर्माण नहीं हो सकता है। दोनों ही गाड़ी के दो पहियों के समान होते हैं, एक के बिना दूसरा चल नहीं सकता। यदि इस बात को अच्छे से समझ लिया जाए तभी समाज का navnirman संभव है। दोनों मिलकर रहेंगे तो राह की कठिनाइयों को आसानी से दूर कर सकते हैं और समाज के navnirman में अपना सहयोग दे सकते हैं, है ना। हम इस तरीके से यहाँ पर लिख सकते हैं। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि आपके पेज नंबर फोर के ऊपर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है रसास्वादन। रसास्वादन के अंदर आपको क्वेश्चन दिया है, सॉरी पेज नंबर थ्री पर ही है रसास्वादन, और इसमें आपको क्वेश्चन दिया है निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर चतुष्पदियों का रसास्वादन कीजिए। चतुष्पदी यानी चार पदों में लिखी गई कविता है ना। अब यहाँ पे हमने जो trilochan जी trilochan जी की जो कविता देखी navnirman, ये चतुष्पदी में लिखी गई है। हमको यहाँ पे पूछा है रचनाकार का नाम। हम यहाँ पर रचनाकार का नाम जो है trilochan जी भी लिख सकते हैं, और यहाँ पर यहाँ पर आप ब्रैकेट में जो है इनका जो असली नाम है vasudev sinh वह भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं पसंदीदा पंक्तियाँ। तो पसंदीदा पंक्तियों में मैंने यहाँ पर लिया है सत्य है राह में अंधेरा है, है ना, ये वाली जो पंक्तियाँ हैं वो मुझे अच्छी लगी। तो आपको जो भी पंक्तियाँ अच्छी लगी वो आप ले सकते हैं। जैसे सत्य है राह में अंधेरा है, रोक देने के लिए घेरा है, काम भी और तुम करोगे क्या, बढ़ चलो सामने अंधेरा है। तो यहाँ पर पसंद आने का कारण क्या है इन कविता, इस कविता की इन पंक्तियों का पसंद आने का आपका क्या कारण है, तो हम इस तरीके से लिखेंगे। मेरा ये गलती से जो थर्ड पॉइंट है वो मैंने फोर्थ में लिख दिया है और फोर्थ वाला थर्ड में लिख दिया है। तो आप इस तरीके से देखिए, मैंने यहाँ पर जो है एरो बना दिए हैं। तो थर्ड पॉइंट जो है फोर्थ के सामने लिखा हुआ है कि इन पंक्तियों से, यानी पसंद आने का कारण तो मुझे ये पंक्तियाँ इसलिए पसंद आई क्योंकि इन पंक्तियों से संघर्षों का सामना करने की प्रेरणा मिलती है। व्यर्थ की परेशानियों से हमें नहीं डरना चाहिए और डर कर नहीं रुकना चाहिए और अंधेरों को चीरकर आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि दूसरी तरफ सफलता हाथ फैलाकर हमारा स्वागत करने के लिए प्रतीक्षारत है। यह बात आ, मुझे इसमें समझ में आती है, इसलिए मुझे ये पंक्तियाँ बहुत पसंद आती है। आप कविता का केंद्रीय भाव लिख सकते हैं, यानी पूरी कविता के अंदर आ, हम क्या देखते हैं कि कवि हमसे क्या कहना चाहते हैं। सबसे पहली बात तो हम देखते हैं कि कवि यहाँ हमें भयंकर आशावादी दिखाई देते हैं, वे बहुत ऑप्टिमिस्ट हैं और वे बताते हैं हमें कि आगे हमारे जीवन में बहुत कुछ है, इसलिए निराश होकर बैठ जाने से, किसी चीज़ को छोड़ देने से कुछ नहीं होता, बल्कि हमें आशावादी होकर आगे बढ़ते रहना चाहिए। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कविता का केंद्रीय भाव। आप ऊपर देख रहे हैं, प्रस्तुत पंक्ति पंक्ति प्रस्तुत कविता में जीवन के उद्देश्य को पूर्ण करने, रिश्तों को जोड़कर रखने, संघर्षों का मुकाबला करने, कमजोरों का सहारा बनने, प्रेम से रहने, सदाचार के साथ रहने और समानता के साथ में रहने, समाज में समानता एवं किसी भी व्यक्ति में इतिहास लिखने की क्षमता की बात हमें यहाँ पर बताई गई है। और यह जो है कविता का केंद्रीय भाव है, जो कि आशावाद हमारे अंदर जगाता है, हमको प्रेरणा देता है। ठीक है, आगे हम देखते हैं। पेज नंबर टू के ऊपर आपको दिया हुआ है, पेज नंबर फोर के ऊपर आपको दिया हुआ है साहित्य संबंधी सामान्य ज्ञान। साहित्य संबंधी सामान्य ज्ञान में आपको चतुष्पदी के लक्षण लिखना है। अब चतुष्पदी जैसे कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, चतुष यानी चार, तो हम लिख सकते हैं कि चतुष्पदी यह चौपाई की तरह चार चरणों वाला छंद होता है। आप इसको सिंपल शब्दों में लिख सकते हैं कि चतुष्पदी चार लाइनों वाला, चार लाइनों की कविता होती है। और हम इसमें ये लिख सकते हैं कि इसके पहले, दूसरे और चौथी पंक्तियों के तुक मिलते हैं, अर्थात यहाँ पे राइमिंग साउंड्स आ जाते हैं, है ना। और इसकी जो तीसरी पंक्ति होती है, देखिए पहले, दूसरी और चौथी पंक्ति के बारे में हम लिख चुके हैं, लेकिन इसकी जो तीसरी पंक्ति होती है वो संपूर्ण भाव अपने आप में समेटे हुए होती है। यह हमें यहाँ पे लिखना है। दिस नेक्स्ट हम देखते हैं आ trilochan जी के दो काव्य संग्रहों के नाम लिखिए। तो हमें यहाँ पर जितने भी काव्य संग्रह इनके जीवन परिचय में दिए हुए हम उन्हीं में से कोई भी दो ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने उन्हीं के नाम लिख दिए हैं। धरती, दिगंत, गुलाब और बुलबुल, उस जनपद का कवि हूँ और आ, सबका अपना आकाश। इस तरह से हम इनकी कविता संग्रहों के जो है नाम लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित वाक्य शुद्ध करके फिर से लिखिए। अतिथि आए हैं, घर में सामान नहीं है। तो हमें यहाँ पर देखना है कि क्या लिखा हुआ है कि अतिथि आए हैं, आए है नहीं होता है, आए हैं। तो है ह के ऊपर यहाँ पे जो है बिंदी लग जाएगी और इस तरीके से आप इसको जो है लिख पाएंगे। ये जो यहाँ पे है के ऊपर मैंने बिंदी लगाई हुई है, इसको देखने का आ, कार्य करें। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, परंतु अज्ञान भी अपराध है। अब आप यहाँ पे इस चीज़ को समझ सकते हैं कि अज्ञान ऐसा नहीं लिखा जाता। अब बहुत से बच्चे समझेंगे कि अज्ञान कोई नया वर्ड है, लेकिन नहीं, हमको ये ध्यान रखना है कि अज्ञान नहीं, ये ऐसा लिखा जाएगा अज्ञान। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट देखते हैं, उसके सत्य का पराजय हो जाता है। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, उसका सत्य पराजित हो जाता है, है ना, उसका सत्य पराजय, सत्य की पराजय, सत्य का पराजय हो जाता है। यहाँ पे हम इस तरीके से वाक्य को नहीं लिख सकते, बोलने में भी उचित महसूस नहीं होता। कभी-कभी कोई वर्ड्स, कोई सेंटेंस ऐसे होते हैं जब हम बोलते हैं तो हमें समझ में आता है कि यहाँ कुछ ना कुछ गलत है। तो उसके सत्य का, उसके सत्य का नहीं, यहाँ पे आएगा उसका सत्य पराजित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, प्रेरणा और ताकत बनकर परस्पर विकास में सहभागी बने। तो यहाँ हम लिखेंगे कि प्रेरणा और ताकत बनकर परस्पर विकास में सहभागी सहभागी बने। प्रेरणा और ताकत, यहाँ पे हमने ताकत लिखना है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ताकत लिखा हुआ है, उसे हमें ताकत करके सही करना है, ठीक है, यहाँ ये गलती है। दिलीप अपने माँ बाप की इकलौती संतान थी। दिलीप अपने माता पिता की, हम जब किसी के माता पिता के बारे में बात करते हैं तो उनके लिए सम्मान सूचक शब्दों का उपयोग करते हैं। माँ बाप, ये एक ठीक है, माँ बाप भी बोला जाता है माता पिता को, लेकिन अगर हम सम्माननीय भाषा का भाषा को देखेंगे तो उस स्थान पर हमें यहाँ पर माता पिता जो है यह शब्द उचित दिखाई देता है, ठीक है। आप इसे शेष लिफाफे को खोलकर पढ़ लीजिए। आप इस शेष लिफाफे को, क्या लिफाफा शेष है, है ना, नहीं ना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि शेष जो भी आपको पढ़ना है वो आप इस लिफाफे को खोलकर पढ़ लीजिए, है ना। आप इस शेष लिफाफे, शेष यानी बचा हुआ लिफाफा, ऐसा हो गया वो, है ना। यहाँ पे शेष यानी बचा हुआ, तो शेष यानी बचा हुआ जो भी कुछ पढ़ना है आप इस लिफाफे को खोलकर पढ़ लीजिए, यह सही वाक्य हो जाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पे जो है शब्द वाक्य की जो संरचना है वो गलत कर दी है, है ना। यानी थोड़ा सा जैसा होना चाहिए, शेष क्या हो सकता है, समाचार हो सकता है, शेष लिफाफा नहीं हो सकता, ये हमें ध्यान रखना है। उसमें फूल बिछा दीजिए। अब हम यहाँ देखते हैं कि फूल का जो है मात्रा ही गलत थी, तो हमने यहाँ पर जो है दूसरी मात्रा यानी बड़ी मात्रा हम इसको बोल सकते हैं ऊ की, वो लगा दी है और इस तरीके से हमने वाक्य को लिखा है। आठवां है कहाँ खो गई हैं आप, तो यहाँ पर हम देखते हैं प्रश्न पूछा गया है लेकिन प्रश्नवाचक चिन्ह का उपयोग ही नहीं किया गया है, तो हमें यहाँ पर क्या करना है, प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना है। बाकी सब कुछ इसमें सही है, है पर भी हमें बिंदी लगाना है क्योंकि कहाँ खो गई हैं आप, आप जो है एक बहुवचन के अंतर्गत आ जाता है, इसलिए हम इसमें है की जगह है लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, एक एक में सफल सूत्र संचालक के रूप में प्रसिद्ध हो गया। अब यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है कि वाक्य कुछ उचित सा लग नहीं रहा है, बोलने में कुछ सही लग नहीं रहा है। यहाँ पे लिखेंगे मैं एक सफल सूत्र संचालक के रूप में प्रसिद्ध हो गया, ठीक है। तो ये वाला वाक्य जो है हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि चलते चलते हमारे बीच का अंतर कम हो गया था। तो इस तरीके से वाक्य नहीं बनाया जाता है, क्रिया से शुरू किया गया है ये। हम यहाँ पर लिखेंगे हमारे बीच का अंतर चलते चलते कम हो गया था। क्या अंतर कम हो गया था? हमारे बीच का अंतर कम हो गया था। कैसे कम हो गया था? चलते चलते कम हो गया था। तो क्रिया को हम बीच में लेकर आएंगे, हमारे बीच का अंतर चलते चलते कम हो गया था। तो इस प्रकार से विद्यार्थियों navnirman इस लेसन का ये जो स्वाध्याय है कंप्लीट हो गया है। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ये मुझे उम्मीद है पूरी। अगर आपको मेरा ये एक्सप्लेन स्वाध्याय का एक्सप्लेनेशन यानी जो स्वाध्याय लिखा हुआ है वो अच्छा लगा हो तो आप मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए। बिना सब्सक्राइब किए आगे मत बढ़ जाइए, क्योंकि विद्यार्थी आप लोग क्या करते हैं, पढ़ लेते हैं और आगे चले जाते हैं। आप सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद आगे जाइए। अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, क्योंकि मिल बांट कर पढ़ने से जो है ज्ञान बढ़ता है, कभी भी कम नहीं होता, इस बात को ध्यान रखिए। इसी के साथ में धन्यवाद, नमस्ते।